हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टो आवर चैनल तो आज का हमारा टॉपिक है कोशनायर जिसको हम प्रशनावली बोलते हैं तो इसमें क्या होता है कि आप प्रशन पूछ कर यहां पर उत्तर दाता से उत्तर प्राप्त करते हैं यानि कि प्रेशक इसमें उत्तर दाता से अपने प यक्ति से पूछ कर सूचना एकत्रे की जाती है प्रशनावली अनुसंधान करके करने का एक ओजार है जिसमें लोगों से सूचना एकत्रे करने के लिए उनसे बहुत से प्रशने पूछे जाते हैं इस विदी की खोच 1998 में सेटिस्ट इस्टेस्टिकल सोसाइटी ओफ लंडन ने किया था प्रशनावली निर्मान में एक आत्मनिष्ट तथा परियोग में वस्तुनिष्ट विदी है इसका परियोग तब किया जाता है जब तथियात्मक सूचनाव की अवशक्ता होती है प्रशनावली का निर्मान इस परकार किया जाता है जिससे व्यक्ति के वांशि गुनों का मापन हो सके, परशनावली का परयोग व्यक्तिकत तथा सामूहिक दोनों रूपों में किया जा सकता है, यदि परशनावली का परयोग समूह के लिए किया जाता है, तो यह समय धन और श्रम की बचत करने में सहयोग होता है, तो देख सकते परिवाशा दिया हुआ है गुड़े तता होट के शब्दों में समानने रूप से प्रशनावली शब्द प्रशनों के उत्तर प्राप्ट करने की उस प्रणाली को करते हैं जिसमें स्वय उत्तरदाता के द्वारा भरे जाने वाले फॉर्म का परियोग किया जा प्रशनावली विभिन व्यक्तियों को उत्तर देने के लिए दी गई प्रशनों की एक तालिका है उसकी वाद इसकी क्या-क्या विशेस्ताई है प्राथमिक सामगरी प्राप्त करने की अप्रत्यक्ष प्रनाली है या अधिकांच्छ दाग द्वारा भेजी जाती है इसे के यह शेक्षित उत्तर दाताओ के लिए किया जाता है इसमें प्रशनों को सरल maggल इस परष्ट रूप से प्रस्तुत किया जाता है और इसके प्रकार देखेंगे प्रशनावली तत्थे इसमें क्या वतार समाजिक तत्थे और कット्री करने कलिए प्रयोग गिया जाता है उस उसके बाद संरचित प्रशनावली इसका रचना को पहले ही अनुसंदान के द्वारा बना दिया जाता है कि उससे क्या-क्या प्रशन पूछने हैं और उसके बाद उत्तरदाता के पास बहया जाता है उसके बाद है गयर संरचित प्रशनावली इसमें प्रशनों को पहले नही पूरी संतोतनता होती है कि वो अपने इच्छा के अनुसार अपने उत्तर दे सकते हैं उसके बाद है चित्रात्मक प्रशनावली इसमें कोशन चित्रों के द्वारा भेया जाता है और चित्रों के द्वारा चित्रों के अधार पर उत्तर देना होता है मिश्रीत प्रश्णावली इसमें सभी प्रकार की प्रश्णावली सामिल है यान कि मैंने जितने भी उपर टाइप्स बताएं आपको प्रश्णावली सभी इसका मिक्चर होता है प्रश्णावली की प्रकरती प्रश्ण का आकार यान की sizing of question इसमें प्रश्णों का आकार size बड़ा नहीं होना चाये, बड़ा होने से उतर दाता प्रश्णों को avoid करता है, छोटा होने से उतर दाता जल्दी उतर दे देगा, भाषा कीista clarity होना चाये आपका, इसमें भाषा सरल misspence होना चाय 넌 ताकि उतर दाता जल्दी समझ सके, उसके बाद है उपयोगी सवाल फाल्तु सवाल नहीं होना चाहिए उसके बाद है अच्छा प्रशनावली के विशेश्टा प्रश्णों की संख्या कम होनी चाहिए प्रश्ण ऐसे होने चाहिए जिनका उत्तर हाया नहीं में दिया सकता है प्रश्णों की सरजना ऐसी होनी चाहिए कि व्यक्तिगत पक्षपात प्रवेश ना कर पाए प्रश्ण सरल इसपस्ट और अर्थ वाले होने चाहिए प्रश्ण एक दूसरे को इसपस्ट करने वाले हो प्रश्णों की प्रकर्टी ऐसी होनी चाहिए कि अभिष्ट सूचना का प्रत्यक शिरुप से प्राप्त किया जा सके उसके बाद इसमें क्या-क्या क्क्वाल्टी होता है, गुन होता है, विशाल अधियन, कम-कर्च, सुविधा जनक, पुन्रा विरती की संभावना, निशुलक और निश्पक्ष जानकारी उसके बाद इसमें क्या-क्या वो दोश है प्रतिनिदी के नमूनों नमूने की कोई संभावना नहीं सिक्षित व्यक्ति ही इसको कर सकते हैं ग्रहन अधियन के लिए अनुप्योक्त पूरी जानकारी की कम संभावना प्रतिक्रिया की समस्या तो इसमें जितना परशन उसमें आपने डालागा उतना ही उतर आपको दिया जाएगा उससे ज्यादा आपको नहीं दिया जा सकता है इसलिए यहां पर बोला जा रहा है पूरी जानकारी की कम संभावना होती है तो यही हमारा प्रशनावली का टॉपिक था फ्रेंट्स उमीद करता है आपको यह वाला इंफोर्मेशन अच्छा लागा वागा तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर देना थैंक्स आपको स्रोचिं इस वीओ